हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, तो यार कैसे हो आप सभी दोस्तों। आज का video बड़ा ही धमाकेदार होने वाला है क्योंकि आज के इस video में हमारे पास एक बहुत ही तगड़ा चैलेंज है दोस्तों। दोस्तों आज हमारे पास ऐसा चैलेंज है, यानी हमें पुलिस का 5 स्टार लेवल एक्टिवेट करना पड़ेगा और फिर अपने सिटी के अंदर जितने भी zombies हैं उन सभी को मारना पड़ेगा। तो दोस्तों आज के इस video में देख लेते हैं हम zombies को मार पाएंगे या zombies हमें मार देंगे या पुलिस हमें मार देगी। तो चलो दोस्तों जल्दी जल्दी से video में आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले अपना टैंक उठा लेते हैं जो हमने छत पर खड़ा कर रखा है। तो जल्दी जल्दी से अपने घर की छत पर चलते हैं और अपने टैंक को यहाँ से जल्दी से उतार लेते हैं। और ये रहा हमारा टैंक। दोस्तों इस टैंक को आज हमें लेकर जाना पड़ेगा क्योंकि यार आज हमारी बहुत ही तगड़ी फाइट होने वाली है zombies से भी और पुलिस से भी, तो इसलिए हमें टैंक की ज़रूरत है। तो हमने टैंक पहले ही लाकर यहाँ पर खड़ा कर दिया है और अब चलते हैं सिटी में उस जगह पर जहाँ पर वह zombies हमको मिलेंगे। तो दोस्तों video में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार क्या कर रहे हो आप लोग, जल्दी जल्दी से video के नीचे जो लाल अक्षर में आपको सब्सक्राइब वाला बटन दिख रहा है उस पर क्लिक कर दीजिए और साथ में घंटी वाला बटन भी दबा दीजिए। तो दोस्तों चलो चलते हैं zombies की लोकेशन पर और वहीं पर पुलिस का 5 स्टार लेवल भी एक्टिवेट करेंगे और फिर वहीं पर हम लोग zombies की चटनी बनाएंगे और उसको खाएंगे भी। तो जल्दी जल्दी से चलते हैं zombies की लोकेशन पर और हमने यहाँ पर अपना आर्मी वालों का टैंक उठा लिया है जो हमने सीक्रेट एरिया 51 से चुरा कर लाए हैं। तो दोस्तों इस टैंक की ज़रूरत भी थी क्योंकि यार zombies और पुलिस से निपटना इतना आसान काम नहीं है। तो जल्दी से इस टैंक को यहीं पर खड़ा कर देते हैं और जल्दी से इस लाइब्रेरी लेबोरेटरी के अंदर चलते हैं। लेबोरेटरी के अंदर जाकर हमको एक बटन दबाना पड़ेगा जिससे ज़ोंबी एक्टिवेट हो जाएंगे और जल्दी से चलते हैं लेबोरेटरी के अंदर और zombies को एक्टिवेट कर देते हैं। और फिर हमको यहाँ पर zombies को एक्टिवेट करने के बाद फिर हमको पोपो पुलिस टाइप करेंगे। पोपो पुलिस टाइप करने पर पुलिस का 5 स्टार लेवल एक्टिवेट हो जाएगा। तो पुलिस का 5 स्टार लेवल भी यहाँ पर एक्टिवेट हो चुका है और zombies भी एक्टिवेट हो चुके हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले हमको इन zombies को मारना पड़ेगा, उसके बाद पुलिस से तो हम आसानी से निपट लेंगे। तो भैया यहाँ पर zombies बहुत ही तगड़े एक्शन में लग रहे हैं और बम गोले लेकर हमारे पीछे पड़ चुके हैं। तो भैया यहाँ से भागने में ही अपनी भलाई है क्योंकि यार पुलिस भी हमारे पीछे आ रही है और zombies भी हमारे पीछे आ रहे हैं। तो आज तो बहुत ही तगड़ा मुकाबला हमारा इन zombies और पुलिस से होने वाला है। तो पुलिस का 5 स्टार लेवल भी यहाँ पर एक्टिवेट है और पुलिस भी यहाँ पर तगड़े एक्शन में लग रही है और पुलिस वालों ने हमारा टैंक ही पलट दिया यार। और भैया पुलिस वाले भी यहाँ पर लगातार मरते जा रहे हैं क्योंकि यार अब हमसे टक्कर लेंगे तो यार ऐसे ही होगा। और zombies भी यहाँ पर लगातार हमारे पीछे पड़े हुए हैं। तो भैया आज देख लेते हैं हम इस गेम के अंदर मर जाएंगे या बच जाएंगे। तो दोस्तों यह देखने के लिए video में लास्ट तक बने रहिए, आज हमारे साथ क्या होने वाला है। तो भैया यहाँ पर पुलिस और zombies खतरनाक एक्शन में लग रहे हैं। तो यहाँ से अब जल्दी जल्दी से हमको कहीं पर भागना पड़ेगा, वरना पुलिस की गाड़ियाँ भी हमारे पीछे लगी हुई हैं। तो टैंक का रखता है डायरेक्शन ही ख़राब हो गया दोस्तों, और भैया कमाल ही हो गया। तो यार यहाँ पर हमारे टैंक ने गोला छोड़ा और टैंक ही हवा में उड़ गया। तो भैया यह टैंक इतना हल्का फुल्का कैसे हो सकता है यार, हवा में कैसे उड़ सकता है हमारा टैंक। तो भैया यहाँ पर हमको इन zombies को सबसे पहले मारना पड़ेगा। तो अभी zombies को मारने का 22 सेकंड बचा है, तो इसलिए अभी zombies कुछ zombies बचे हुए हैं। तो हमारा टैंक यार लगातार नदी के अंदर जा रहा है और नदी के अंदर हमारा टैंक आ चुका है। तो दोस्तों यार यहाँ से टैंक को जल्दी से निकालना पड़ेगा, यहाँ से जल्दी जल्दी से बाहर निकल लेते हैं। और पुलिस की गाड़ी अभी हमारे पीछे पीछे नदी के अंदर आ गई है। तो भैया यहाँ पर zombies का टाइम लगभग पूरा हो चुका है, मगर zombies अभी नहीं मरे हैं, इसलिए हमको जल्दी से इस नदी से बाहर निकलना पड़ेगा और उन zombies को मारना भी पड़ेगा, क्योंकि उन zombies को नहीं मारा तो वह हमको ही मार देंगे। उन zombies के पास बहुत ही तगड़े तगड़े बम और गोला बारूद लेकर वह ज़ॉम्बी घूमते हैं और आदमी का खून भी पी जाते हैं। तो इसलिए दोस्तों जल्दी से हम नदी से बाहर निकल लेते हैं और फिर उन zombies को सबक सिखाएंगे। तो भैया यह पुलिस हमको इस नदी से बाहर निकलने ही नहीं दे रही, लगातार हमारे टैंक को पलटती ही जा रही है। तो पुलिस की गाड़ियाँ कितनी तकड़ी है यार, जो हमारे टैंक को ही पलट दे रही है। तो भैया हमारे टैंक को इतना हल्का फुल्का कैसे बना दिया है यार। तो भैया यहाँ से जल्दी जल्दी से बाहर निकल लेते हैं और फिर देखते हैं कितने zombies बचे हुए हैं और कितने मर चुके हैं। तो भाई पुलिस की गाड़ियाँ तो लगता है पीछा ही नहीं छोड़ देंगी। तो भैया यहाँ से जल्दी से बाहर निकलना पड़ेगा और फिर देखते हैं zombies बचे हुए हैं या सभी zombies मर चुके हैं। तो भैया यहाँ से जल्दी से बाहर निकल लेते हैं यार। दोस्तों हमने आप सभी दोस्तों के लिए अपना इंस्टाग्राम अकाउंट भी ओपन कर दिया है। अगर आप लोग हमारे हमसे कुछ भी सवाल करना चाहते हैं तो हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट पर आज आप हमसे डायरेक्ट सवाल पूछ सकते हैं और हम आपके सवालों का जवाब ज़रूर देंगे। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा हमारे Instagram id का। तो भैया यहाँ पर हमारा टैंक और यार एयरपोर्ट के अंदर लैंड होने वाला है। तो यार देखा हमने zombies वाली लैब से शुरुआत की थी और हमारा टैंक यहाँ पर आ गया एयरपोर्ट के अंदर घूमते घूमते। तो यार पुलिस वालों ने तो तहलका ही मचा दिया। और भैया अब चलो यहाँ से बाहर निकल लेते हैं और चलते हैं अपने सिटी की तरफ और देखते हैं और कितने zombies बचे हुए हैं। Zombies को मारने के बाद पुलिस तो अपने आप धीरे धीरे हट जाएगी। तो पहले हमको zombies को मारना पड़ेगा, जो कुछ zombies अभी बहुत सारे zombies बचे हुए हैं। तो पुलिस वाले यहाँ पर हमको लगता है यहाँ से निकलने ही नहीं देंगे, क्योंकि यार पुलिस की इतनी छोटी छोटी गाड़ियाँ भी हमारे टैंक को लगातार पलट दे रही हैं। तो भैया यहाँ पर हमने पुलिस की एक गाड़ी को टैंक का गोला मारकर फोड़ दिया है और अब यहाँ से जल्दी जल्दी से निकल लेते हैं बाहर, एयरपोर्ट से जल्दी जल्दी से बाहर चलते हैं और फिर देखेंगे कितने zombies अभी हमारे पीछे लगे हुए हैं। उन zombies को मारना बहुत ज़रूरी है, वरना वह सिटी के अंदर लोगों को नुकसान पहुँचा सकते हैं। तो भैया यहाँ पर इस एयरपोर्ट का दरवाज़ा बहुत ही छोटा है, जो हमारा टैंक फिर भी यहाँ से निकल गया, हमने धीरे धीरे अपना टैंक यहाँ से निकाल लिया है। तो भैया अब चलते हैं अपने ब्रिज के ऊपर, और ब्रिज के ऊपर से हमारे सिटी के अंदर रास्ता जाता है। तो इधर से ही वह zombies हमारे पीछे आ रहे होंगे, तो देख लेते हैं zombies कहाँ। और यार zombies की कितनी तगड़ी लाइन लगी हुई है यार। और भैया यहाँ पर कुछ zombies को हमने निपटा भी दिया है। और अब चलते हैं थोड़ा आगे, और आगे ले जाकर अपने टैंक को बैक लाएंगे, और इन बैक लाने के बाद इन सभी zombies के ऊपर अपने टैंक को चढ़ा देंगे, और फिर सभी zombies यहाँ पर मर जाएंगे, और फिर हमारा गेम एकदम से फिनिश हो जाएगा दोस्तों, यानी हमारा चैलेंज एकदम से पूरा हो जाएगा। तो भैया यहाँ पर पुलिस का 5 स्टार लेवल अब धीरे धीरे हमारे ऊपर से कम होने लगा है, और अब हम उन zombies को भी मार देते हैं जो इस ब्रिज के ऊपर घूम रहे हैं। तो और zombies हमारे, और यार zombies फिर एक साइड में बच गए दोस्तों। भैया अब इन zombies की खैर नहीं है, अब हमको बैक में ही इन zombies को मारना पड़ेगा, यानी बैक लेकर ही अपने टैंक को हमने आधे zombies को निपटा दिया है। और अब कुछ zombies बच गए हैं अभी भी, तो देख लेते हैं कितने zombies अभी बचे हैं। तो 2 zombies और बचे हैं जो हमारे पीछे लगातार आ रहे हैं। तो भैया चलो इनकी भी चटनी बना देते हैं जल्दी जल्दी से। तो दोस्तों यहाँ पर हमने लगता है सभी zombies को मार दिया है। और यार दोस्तों मज़ा ही आ गया इस चैलेंज को पूरा करके। तो, तो दोस्तों अगर आप लोगों के पास भी कोई ऐसा चैलेंज हो जो बहुत ही कठिन हो, जिसको पूरा करने में पसीने छूट जाए, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता सकते हैं। वह चैलेंज हम आप लोगों के लिए ज़रूर पूरा करेंगे और अपने चैनल पर उसकी video ज़रूर डालेंगे, और उस बंदे का नाम भी अपने video में बताएंगे जो वह चैलेंज हमको देने वाला है। तो दोस्तों चलो अब चलते हैं सीधा अपने घर पर, क्योंकि यार zombies को हमने मार दिया है और पुलिस का 5 स्टार लेवल भी हमने कम कर दिया है। तो भैया यहाँ पर हमारा टैंक कैसे कलाबाजी खा रहा है यार। तो भैया यहाँ पर अपने टैंक को सीधा करते हैं और अब चलते हैं अपने घर पर, क्योंकि यार बहुत रात हो चुकी है। तो अब सिटी में ज़्यादा घूमना खतरे से खाली नहीं है, क्योंकि अभी अभी zombies को मारा है तो अभी कुछ भी पुलिस का पंगा हो सकता है। तो इसलिए दोस्तों अब चलते हैं सीधा अपने घर पर। और हाँ दोस्तों एक और ज़रूरी बात, हम रोज़ाना शाम को 4 बजे अपने चैनल पर dude theft wars multiplayer live खेलते हैं। अगर आप लोग भी हमारे साथ multiplayer लाइव गेम प्ले खेलना चाहते हैं तो अभी के अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और हाँ कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको भी हमारे साथ dude theft wars multiplayer live खेलना है। हम आप सभी दोस्तों के साथ dude theft wars multiplayer live ज़रूर खेलेंगे। तो दोस्तों आज के video में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।